नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका राजस्थान के खास बुलेटिन में। रुख करेंगे राजस्थान की तमाम खबरों की तरफ। सचिन पायलट और आचार्य प्रमोद कृष्णम को यूपी पुलिस ने रात भर हिरासत में रखने के बाद आज छोड़ दिया और सचिन पायलट को यूपी पुलिस ने अल सुबह दिल्ली यूपी बॉर्डर पर लाकर छोड़ दिया और पायलट और आचार्य प्रमोद को किसानों से मिलने लखीमपुर खीरी नहीं जाने दिया गया। और सचिन पायलट और आचार्य प्रमोद कृष्णम को बुधवार शाम मुरादाबाद में यूपी पुलिस ने धारा 144 तोड़ने के आरोप में हिरासत में लिया था और दोनों नेताओं को हिरासत में लेने के बाद गेस्ट हाउस में रखा गया और फिर देर रात मुरादाबाद से लेकर दिल्ली बॉर्डर रवाना हो गए और सचिन पायलट यूपी पुलिस के हिरासत से रिहा होने के बाद दिल्ली पहुँच गए और पायलट कल आचार्य प्रमोद के साथ गाजीपुर बॉर्डर होते हुए लखीमपुर खीरी के लिए रवाना हुए थे। पहले उन्हें गाजीपुर बॉर्डर पर ट्रक लगाकर रोका था और बाद में कार्यकर्ताओं की नारेबाजी के बाद पुलिस ने उन्हें जाने दिया था और मुरादाबाद में सचिन पायलट को आगे जाने से रोककर हिरासत में ले लिया था और सचिन पायलट को दो दिन का टोंक दौरा बीच में छोड़कर कल सुबह दिल्ली पहुँचे थे और वो दिल्ली एयरपोर्ट से सड़क मार्ग से कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम के साथ सीतापुर रवाना हुए थे और पहले सचिन पायलट राहुल गांधी के साथ लखीमपुर जाने वाले पाँच नेताओं के प्रतिनिधिमंडल में थे और धारा 144 का हवाला देते हुए राहुल गांधी ने केवल पंजाब सीएम चरणजीत सिंह चन्नी, छत्तीसगढ़ सीएम भूपेश बघेल को साथ ले जाने की रणनीति बनाई और वहीं ऐन वक्त पर हुए इस बदलाव के कारण सचिन पायलट ने सड़क मार्ग से लखीमपुर जाने का फैसला किया और सचिन पायलट ने ट्वीट कर यूपी सरकार और बीजेपी को निशाने पर लिया और पायलट ने लिखा कि लोकतंत्र और संवैधानिक मूल्यों को कुचलकर उत्तर प्रदेश की बीजेपी सरकार ने देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को आहत किया है और सत्याग्रह की राह पर चलकर हम न्याय की आवाज उठाते रहेंगे। और वहीं रीट 2021 में नकल और पेपर की लीक की जांच सीबीआई से कराने पर राजस्थान हाईकोर्ट ने राजस्थान सरकार को नोटिस जारी कर जवाब भी मांगा है और हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव, डीजीपी, प्रारंभिक शिक्षा के निदेशक, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के सचिव और एसओजी के एडीजी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया और केस पर अगली सुनवाई 27 अक्टूबर 2021 को होगी। और रीत पेपर आउट और नकल के मामले में राजस्थान सरकार की ओर से निष्पक्ष जांच नहीं कराने को लेकर लगी याचिका पर कोर्ट ने ये नोटिस जारी किए और साथ ही याचिका की कॉपी एएजी और बोर्ड के वकील को भी दिलवाई गई है। और राजस्थान हाईकोर्ट के जस्टिस इंदरजीत सिंह की कोर्ट ने मधु कुमारी नागर और अन्य की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए सरकार को ये नोटिस जारी किए और याचिका में हाईकोर्ट से केस की जांच सीबीआई या राजस्थान से बाहर की दूसरी किसी जांच एजेंसी से करवाने के साथ ही जांच में पेपर लीक पाए जाने या गड़बड़ी होने पाए जाने पर सीट परीक्षा दोबारा करवाने की मांग की है। और मामले में याचिकाकर्ताओं की पैरवी कर रहे एडवोकेट राम प्रताप सैनी ने कोर्ट को बताया कि 26 सितंबर को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान ने रीट करवाई थी और उस दिन दो पारियों में पेपर था और पहली पारी सुबह 10 बजे से थी और पेपर सुबह साढ़े आठ बजे के करीब ही गंगापुर सिटी सवाई माधोपुर में राजस्थान पुलिस के कांस्टेबल देवेंद्र सिंह के पास पाया गया और उसने पैसे लेकर कई लोगों को वो पेपर बेच दिया और गंगापुर सिटी में एफआईआर नंबर 402 भी दर्ज हुई और वहीं राजस्थान में कई पुलिस थानों में एफआईआर दर्ज भी है और उन्होंने कोर्ट से गुहार लगाई कि पेपर आउट और नकल के कारण योग्य अभ्यर्थी चयनित होने से रह जाएँगे, जो योग्य नहीं है ऐसे अभ्यर्थियों को पहले ही पेपर मिल जाने के कारण उनका चयन हो जाएगा। और वहीं राजस्थान में एक बार फिर बिजली व्यवस्था बिगड़ने का अनुमान लगाया जा रहा है। कोल इंडिया राजस्थान को कोयले की जरूरत के मुताबिक पूरी सप्लाई अभी भी नहीं दे पा रहा है और भारत सरकार से हुई वार्ता और वादे के मुताबिक कोल इंडिया को रोजाना सात रैक कोयला भेजना था, लेकिन चार रैक कोयला ही राजस्थान को भेजा जा रहा है और इससे कोयले की कमी भी हो रही है और इसका सीधा असर बिजली बनाने वाले पावर प्लांट पर पड़ रहा है और उन्हें बंद करना पड़ रहा है। कोयले की कमी और अन्य कारणों से करीब 10 यूनिट बंद पड़ी है और बिजली खपत भी 20 करोड़ यूनिट रोजाना से बढ़कर 24 करोड़ यूनिट हो गई है और ऐसे में आने वाले दिनों में बिजली संकट बढ़ सकता है। और जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के मुताबिक कोयले की कमी के कारण सूरतगढ़ थर्मल की 250 मेगावाट की 5 यूनिट बंद है और टेक्निकल कारणों से छबड़ा की 660 मेगावाट की एक यूनिट, काली सिंधी की 600 मेगावाट की एक यूनिट और छबड़ा थर्मल की 250 मेगावाट की तीन यूनिट बंद है और इस वजह से 3260 मेगावाट बिजली का प्रोडक्शन कम हो रहा है। और कोल इंडिया की तरफ से कोयले की पर्याप्त आपूर्ति नहीं होने की वजह से सूरतगढ़ थर्मल की 250 मेगावाट की पांच इकाइयां बंद है, जबकि छबड़ा थर्मल की 250 मेगावाट की दो इकाइयों के लिए कोल इंडिया काफी समय से कोयले की आपूर्ति नहीं कर रहा है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत में हो रहे बदलाव के बाद पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं, जिसके बाद भारतीय तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा किया है और गुरुवार को जयपुर में डीजल की कीमत में 38 पैसे और पेट्रोल की कीमत में 32 पैसे प्रति लीटर का इजाफा हुआ है। और इसके बाद जयपुर में एक लीटर पेट्रोल एक सौ दस रुपये उनतीस पैसे जबकि डीजल एक सौ एक रुपये अट्ठारह पैसे प्रति लीटर की कीमत पर पहुंच गया, जो इतिहास में अब तक सबसे ज्यादा है। और 80 डॉलर के पार हुआ कच्चा तेल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बाजार का कच्चे तेल की कीमतें करीब ढाई फीसदी चढ़ गई है और कारोबार की समाप्ति के अवसर पर ब्रेंट क्रूड तो इक्यासी डॉलर प्रति बैरल के पार चला गया और जानकारों के अनुसार कच्चे तेल 90 डॉलर तक जा सकता है। ऐसे में कच्चे तेल की मांग बढ़ने के कारण आने वाले दिनों में ये 80 डॉलर तक जा सकता है और इससे पेट्रोल डीजल की कीमत में दो से तीन रुपए तक की बढ़ोतरी हो सकती है। और वहीं केंद्र सरकार सेंट्रल एक्साइज और राज्य सरकार वैट के रूप में पिछले 18 महीने में कई बार बढ़ोतरी कर चुके हैं, जबकि राज्य सरकार ने पेट्रोल और डीजल में दो फीसदी की वैट में भी राहत दी थी, लेकिन ये राहत फिलहाल ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर साबित हो रही है। और ऐसे में अगर आम जनता को राहत देने के लिए केंद्र सरकार सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कटौती करती है तो पेट्रोल डीजल के दामों में कमी आने की संभावना है। पूर्व मंत्री और सागौन से कांग्रेस विधायक भरत सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर नोट से महात्मा गांधी की फोटो हटाने की मांग की है और उन्होंने पत्र में लिखा कि महात्मा गांधी सत्य के प्रतीक है और भारतीय रिजर्व बैंक के 500 और 2000 के नोट पर गांधी जी का चित्र होता है और इन्हीं का उपयोग रिश्वत लेने देने में होता है। और उन्होंने पीएम को सुझाव दिया कि 500 और 2000 के नोट से गांधी जी की तस्वीरें हटाकर सिर्फ उनके चश्मे की फोटो इस्तेमाल की जाए या अशोक चक्र की फोटो लगाई जाए। और भरत सिंह ने लिखा कि 75 साल में देश और समाज में व्यापक भ्रष्टाचार फैल गया और भ्रष्टाचार को रोकने के लिए राजस्थान में एसीबी विभाग है जो अपना काम कर रहा है। और राजस्थान में जनवरी 2019 से 31 दिसंबर 2020 तक 616 ट्रैप के प्रकरण दर्ज किए गए, यानी औसत दो प्रकरण रोज ट्रैप किए जा रहे हैं। और ट्रैप करने में रिश्वत की राशि 500 और 2000 के नोट नगद उपयोग में ली जाती है और इन पर गांधी जी का चित्र होता है और इस प्रकार गांधी जी का सम्मान के स्थान पर अपमान होता है। और भरत सिंह ने लिखा कि गांधी जी की तस्वीर 5, 10, 20, 50, 100 और 2000 के नोटों पर छापी जाए और ये नोट गरीबों के काम आते हैं। और गांधी जी की तस्वीर वाले बड़े 500 और 2000 के नोटों का दुरुपयोग शराब पार्टी, बार और अन्य पार्टियों में नाचने गाने वालों पर न्यौछावर करके भी किया जाता है। और वहीं राजस्थान के बांदीकुई जिले के कस्बे में गुरुवार देर रात अज्ञात बदमाश नकदी से भरा एटीएम उखाड़ कर ले गए और वहीं एंड वक्त पर एटीएम में करीब दो लाख रुपए कैश था और इसकी सूचना से पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया।
और आनन फानन में पुलिस ने नाकाबंदी कराई, लेकिन बदमाशों का सुराग नहीं लग पाया। और अब सीसीटीवी फुटेज के आधार पर पुलिस बदमाशों की तलाश में जुट गई है और सामने आया कि एटीएम पर सिक्योरिटी गार्ड तैनात नहीं था। और पुलिस ने बताया कि बीती रात करीब तीन बजे कार सवार पाँच छह नकाबपोश बदमाश बसवा रोड स्थित केनरा बैंक के एटीएम पहुँचे, जहाँ उन्होंने सबसे पहले सीसीटीवी कैमरे पर स्प्रे कर उन्हें धुंधला कर दिया, जिससे कि फुटेज रिकॉर्ड नहीं हो सके। और इसके बाद बदमाश एटीएम मशीन को उखाड़ कर ले गए और वारदात को अंजाम देने के दौरान बदमाशों ने एटीएम मशीन में लगे परिसर में भी काफ़ी तोड़फोड़ की। और इस दौरान रेलवे स्टेशन के लिए जा रहे एक युवक ने एटीएम नहीं देखा तो पुलिस को सूचना दी और पुलिस ने जिले की सीमाओं पर सख्त नाकाबंदी भी कराई, लेकिन बदमाशों का सुराग नहीं लग पाया। और ऐसे में शहरी क्षेत्र में मुख्य मार्ग पर लगे एटीएम को बदमाशों द्वारा उखाड़ ले जाने के बाद स्थानीय पुलिस की रात्रि गश्त पर कई सवाल खड़े हो गए। और वहीं जोधपुर संभाग में हैरान कर देने वाली खबर सामने आई और संभाग के बाड़मेर जिले में इलाज के नाम पर एक मरीज प्राइवेट पार्ट ही काट दिया गया और मरीज प्राइवेट पार्ट पर हुए फोड़े का इलाज करवाने अस्पताल गया था और इलाज के नाम पर न सिर्फ उससे मोटी रकम वसूली बल्कि लापरवाही करते हुए प्राइवेट पार्ट काट दिया गया और मरीज के अनुसार उसकी स्थिति और बिगड़ गई और अब वो अपना इलाज जोधपुर के मथुरा दास माथुर अस्पताल में करवा रहा है और इधर मरीज ने डॉक्टर की लापरवाही का मामला दर्ज करवाया और वहीं अस्पताल का कहना है कि हमने सिर्फ स्किन काटी है और मरीज का कहना है कि डॉक्टर की लापरवाही ने उसका जीवन खराब कर दिया और मरीज इलाज कराने सरकारी अस्पताल गया था और वहां डॉक्टरों ने उसे इलाज के लिए निजी अस्पताल में भेज दिया और युवक का कहना है कि उसके पास इलाज के लिए रुपए नहीं होने के कारण घर को गिरवी रखकर ये रकम जुटाई थी और इस घटना की शिकायत बाड़मेर एसपी के पास शिकायत दर्ज कराई है और एसपी का कहना है कि इस मामले में जांच के बाद ही केस दर्ज किया जाएगा। और बाड़मेर निवासी एक मरीज के प्राइवेट पार्ट पर एक फोड़ा हो गया था और वो उसका इलाज करवाने के लिए बाड़मेर के सरकारी अस्पताल ले जाया गया और वहीं सरकारी अस्पताल के डॉक्टर गोयल ने उसे कहा कि इसका बाड़मेर के निजी अस्पताल में इलाज संभव है और एक मामले सर्जरी की जाएगी और वो पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएगा। और डॉक्टर ने इलाज की फीस डेढ़ लाख रुपए बताई और पीड़ित के पास इतने रुपए नहीं थे, उसने अपने घर का पट्टा गिरवी रखकर रकम जुटाई थी। और वहीं सारा अली खान उदयपुर ट्रिप पर है और दो दिन उदयपुर और आसपास के तमाम मंदिरों में दर्शन के बाद बुधवार को अपने एक एड शूट में व्यस्त रही और शूटिंग के दौरान अलग-अलग मोमेंट को सारा ने अपने फॉलोअर्स के साथ शेयर किया और उदयपुर के होटल लीला पैलेस में ठहरी सारा ने वहीं पर शूटिंग भी की। और इससे पहले सारा पिछोला जिले की किनारे झील का लुत्फ उठाती हुई भी नजर आई और साला पिछोला के किनारे उदयपुर की खूबसूरत सुबह और शाम को एंजॉय कर रही थी और साथ ही चूल्हे पर मक्के की रोटी सेकती नजर आई। और दिन भर एड शूट के बाद शाम को सारा अली खान होटल में ही राजस्थानी संस्कृति में रंगी रही और वो मक्के की रोटी सेकती नजर भी आई। और सारा ने खुद राजस्थानी वेशभूषा और पारंपरिक अंदाज में चूल्हे पर मक्के की रोटी सेकी। और वहीं आपको बता दें कि उदयपुर ट्रिप पर सारा पूरी तरह भारतीय संस्कृति और मान्यताओं से प्रभावित नजर आई हैं। और इससे पहले दो दिन उन्होंने उदयपुर में एक लिंगजी बोहरा गणेश मंदिर, जगदीश मंदिर, नीमच माता मंदिर और महादेव मंदिर के दर्शन किए।